डी ब्लॉक में देखिए दुकानें बननी शुरू हो गई हैं यहाँ पर। देखिए शटर भी लग गए हैं, पेंट भी बहुत अच्छा हो गया है। अब डेवलपमेंट कुछ नज़र आएगा। बहुत लोग ऐसा पूछते हैं कि यहाँ तो दस साल भी कुछ नहीं होना है, कुछ भी बोल सकते हैं आप, बीस साल भी कुछ नहीं होना है। अब ये नहीं बोल सकते, इन चीज़ों का जवाब नहीं है। फ़ोन पर किसी भी चीज़ के रेट बताना संभव नहीं होता है। तो देखिए फ़िलहाल दुकानें यहाँ पर बन चुकी हैं डी ब्लॉक में, इनका ऑक्शन होगा जीडीए से। और ये डी ब्लॉक है, देखिए यहाँ पर झाड़ियाँ हैं। डी में कुछ घर बन गए हैं, ई में बन गए हैं, एफ में बन गए हैं। देखिए शटर लग गए हैं। अब इनको शटर को और अच्छा सुंदर पेंट कर दें तो और ज़्यादा डेवलपमेंट नज़र आएगा। ऐसे पेंट अच्छा करा है, ब्राउन कलर का अच्छा लग रहा है। देखिए यहाँ पर भी इन्होंने सीमेंट से कर दिया है। इसके जस्ट सामने ई ब्लॉक के प्लॉट्स हैं, ग्रीन बेल्ट है। तो देखेंगे ई ब्लॉक के प्लॉट भी, लेकिन रियली सुंदर लग रही हैं दुकानें। कुछ वर्क होता है तो देखने में अच्छा लगता है। इसके पास में बुनकर मार्ट है। ये तीस मीटर वाइड रोड, सौ फुट की सड़क है जिन पर ये जीडीए की दुकानें हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर सड़क पार करते ही हम देखेंगे green belt, E block, D और ई आमने सामने हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ये ग्रीन बेल्ट, ये 20 मीटर गहरी ग्रीन बेल्ट है और इस ग्रीन बेल्ट पर हैं 200 स्क्वायर मीटर के प्लॉट। देखिए एक कूड़ा पड़ा हुआ दिख रहा है, लेकिन जब ये नगर निगम को हैंडओवर हो जाएंगी कॉलोनीज़ तो यहाँ से भी कूड़ा हटने लगेगा और जब घर बनते हैं तो लोग कूड़ा फेंकना भी बंद कर देते हैं। खाली प्लॉट होते हैं तो कूड़ा लोग डाल ही देते हैं। यहाँ पर ई में दिख रहे हैं आपको ई डब्ल्यू एस के फ्लैट, ये एल I जी के फ्लैट, ये घर बन गया है 700 नंबर का। सामने बुनकर मार्ट, बहुत बड़ी बिल्डिंग बन रही है। तो ये 200 स्क्वायर मीटर के प्लॉट भी इसलिए अच्छे हैं क्योंकि देखिए इनके सामने ग्रीन बेल्ट है। तो जितना गहरा प्लॉट है उतनी गहराई की ग्रीन बेल्ट सामने है और फिर 100 फुट की सड़क है। तो लोगों ने इसलिए भी इन प्लॉट्स को पसंद करा है, ई ब्लॉक को पसंद करा है, क्योंकि E block 100 foot by 100 foot की सड़क पर है और पास में उसके बुनकर मार्ट है, सामने ये डी ब्लॉक की दुकानें हैं।